आम का मौसम अभी कुछ दिनों में जाने ही वाला है तो क्यों ना कुछ ऐसी रेसिपी बना लें जिसको आप 5-6 महीनों तक आराम से इंजोई कर सकते हो और आम की जो कमी है वो आपको महसूस नहीं होगी तो यहां पर देखिए कच्छी कैरी से मैंने बनाया है आम पनना आशे एक बार बना लो और फिर 6 महीने तक इसको इंजोई करो तो यहां पर देखो मैं 1 किलो कैरी ले रही हूँ अच्छे से इनको वाश कर लिया था पहले ही अब इनको हम बॉयल करेंगे बॉयल करने के बाद इनका गुदा है वो हम निकाल लेंगे और बस इनको अच्छे मैंने कुछ मसाले लिये हैं जैसे कि भुनावा जीरा, काला नमक, सफेद नमक, काली मिर्च का पावडर और एक कप मैंने लिया है चीनी इसके साथ ही एक कप मैंने लिया है यहां पे फ्रेश पुदीना तो फ्रेश पुदीना यहां पे लेना है तो इससे बहुत ही इसका फ एड़ कर देंगे और जो यह आम का हमने गुदा बनाया है यह भी हम इसमें डाल देंगे और इसको एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे तो यह देखो आप देख सकते हो मेरा थोड़ा से यह यलो कलर का था इसलिए हलका इसी मिठास वाली कैरी थी तो इसलिए मैंने चीनी थोड पीसा था वो हमने डाल दिया है इसके साथ ही मैं डाल दूँगी इसमें चीनी तो बहुत ही सिंपल सी प्रोसेस है दस मिनट में बनकर यह तयार हो जाता है और आपके इसको पांग से च्छे मेने तक आराम से यूज कर सकते हो अगर बच्चे छोड़ दें तो क्योंकि मेरे अगर में तो बहुत जल्दी यह फिनिश हो जाता है अभी इस सारी चीजों को हमने मिक्स कर लिया और फिर क्या करेंगे इसके हमें गैस पे चड़ाना है और चीनी को अच्छे से मेल्ट करना है और तब तक इस सब को चीजों को पकाना है जबते कि यह हलका गाड़ा नहीं ह हो जाएगा तो अभी आप देख सकते हो इसका कलर ग्रीन है हलका यलोविश ग्रीन है जैसे जिससे यह पकेगा इसका कलर जो है वो डार्क होता जाएगा तो यह आप देख सकते हो है देखिए हलका यह डार्क होता जा रहा है चाशनी जो है अमारे गाड़ी होती जारी है त और कलर भी काफी चेंज हो गया है लेकिन जैसे आप पानी में इसको डालोगे ना तो कलर वापस चेंज हो जाएगा और मसालों की क्यूंटिटिटिए ना आप एक बार टेस्ट करके देख ले ना आपको ज्यादा चाहिए तो आप ज्यादा डाल सकते हो और जब बनाओ ना उ जीखा ये थोड़ा सा पाउडर इसपे लगा दिया तो इससे ना ग्लास जो है वो थोड़े से फैंसी लुकिंग हो गए और अभी इसमें डाल देंगे हम बर्फ और बर्फ के बाद हम इसमें डाल देंगे जो आम पनना स्क्वैश हमने बनाया है वो और परस पानी तो जब भी महमान आएं आप जटपट फ्रीज में से इसे निकालें और उनको बना कर पिलाएं बहुत ही खुश हो जाएंगे महमान ये पीकर और आप देख सकते हो कितनी ये इसकी जो कंसिस्टेंसी है ये कितनी गाड़ी-गाड़ी सी है तो मैंने इसको बना कर स्टोर कर लि तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर मुझे बताना अच्छी लगी हो तो प्लीज इससे लाइक करना शेयर करना और मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करना ताकि ऐसी टेस्टी टेस्टी रेसिपी आपको मिलती रहें और देखिए एक तम टेस्टी सा आम प करें और बस बने रहें मेरे साथ थेंक यू फॉर वाचिक मैं वीडियो बबाई